गाइस, Apex Legend Mobile के device requirement का थोड़ा info मिला है और अगर आपको जानने है कि आपके device में game चलेगा या नी तो ये वीडियो में आपके लिए specially लेकर आयो, आपको बस ये वीडियो है इन तक देखना है जरा भी skip नहीं करना है Let's do this What's up YouTube, मेरा नहीं साइदर स्पाइडी, welcome back to my YouTube channel, मैं हाया एक brand वीडियो के साथ Today's shoutout goes to Mahesh Max and Real Pro Mommy Guys, channel को support करने के लिए I am very much thankful, आपके support की बिना रोज content बनाना possible नहीं है आगे भी ऐसे ही support करते रहना And guys, who are new to the channel, do subscribe क्योंकि मैं ऐसे ही leaks, update, gameplays अपने channel पर लेके आता हूँ So, जरूर सबस्क्राइब करना And मैं आगे जाके मेरे upcoming videos में आप में से किसी को random shoutout देते रहता हो So, subscribe तो बनता ही है So guys, जैसे कि आप सबको पता है, Apex Legends Mobile बहुत ही जल्द Android और iOS में देखने मिलने वाल है अगर आपको गेम के बार में कोई भी आइडे नहीं है तो आप मेरे previous video जाके definitely देख सकते हो मैंने इसके ओपर एक detail video बना ही है डेवरोपर से लेके गेम क्या मतलब पीसी में कैसे चलता है पीसी में इनके जो पॉपिलर कितना पॉपिलर हुआ था मोवाइल में कवा सकता है रिलीज डेट बेटा वर्जन हमें कब देखनी मिलेगा प्लेटेस्ट के बार में इस सारा detail मैंने और डेड़ी प्रिवेस वीडियो में दे दिया है यह वीडियो में जादा डेटेल में नहीं जाने गाला हूँ क्योंकि यह वीडियो फिलाल तो डिवाइस रिक्वार्मेंट के उपर है और काफी जादा बड़ी वीडियो हो जाएगी इसलिए अब मेरी वीडियो जाके चेक आउट कर सकते हो लिंक रही के डिस्क्रिप्शन में ज़रू चेक आउट करना मैं अभी शॉट में थोड़ा आइडिया दे देता आपको कि यह गेम है क्या अब आपको गेम के बारे में अगर अगर आपको गेम के बारे में अगर देखना हो तो यह आप जाके स्टीमर्ट के वीडियो के देख सकते वह व cynical थोड़ा next level पर अप स्टीमर्स अभर ग्राफिक से अन्धासा लगा सकते हैं कि यह वाश्ट प्र यह वाश्ट फ स्ट्ना ज्यादा है कितना वो अक्टोबर में हमें ग्लोबल वर्जन देखने मिल सकता है स्पेक्स रिक्वाइड मचला डिवाइस रिक्वाइमेंट क्या है एलेवन बायोनिक एन अबाव फॉर इवाइस मतलब यार अगर आपका एलेवन बायोनिक चिप उसका इंडिरेक मतलब होगा कि आइफोन एट रहेगा या फिर उसके उपर तो आपका गेम आराम से चलेगा आपके फोन में और पर मैं इसके बारे मैं भी आगे बता तो वीडियो स्किप मत करना या फिर वीडियो क्विट मत कर देना मतलब इनफ है टू प्लेगेम या फिर मतलब मैं आपको बता दू कि यह जो उन्होंने रिकमेंडेशन किया है यह बेसलाइन होता है आप यह अगर इतने आपके डिवाइस रहेगे न तो आप गेम आराम से खेल सकते हो और जो ग्राफिक्स गेम देता है जो मतलब जो स्मूथनेस देता है फ्पेस देता है वो आप इजी लिए यह इस पेक्स पे खेल सकते हो पर यान में आपको बता दू कि ऐसा कुछ भी नही क्योंकि यार देखो जब कॉड़ डूटी मोबाइल भी जब लॉंच होता या फिर पजी ओवल जब लॉंच होता उसके भी स्पेक्स जरा है थे तभी उन्होंने उसके उपर काम किया फिर उन्होंने सेटिंग्स लाइग अपने गेम में उसके बाद लो एंड डिवाइस व ले प्लेश भी खेल सके नहीं तो समझो अगर इन्होंने अगर इतना यह रेकमेंडेशन दिया कि यह 625 लगेगा एट लेवन बायोनिक चीपी लगेगा अगर ऐसा रहा ना गाइस गीम जो लो एंड डिवाइस वाले प्लेश खेली नहीं पाएगे अगर आपको अभी भी बहुत एक अंपरिटिवली हाइन डिवाइस से क्योंकि हाइन डिवाइस कॉमन सेंस है हाइन डिवाइस बहुत ज्यादा मेंगा आता है आरो जी वन प्लस 30 20 30 में पहले मिलते थे अभी 40 50 और आरो जी फाइज जो आया भी तो 80,000 का है तो आप समझ सकते हो कि हाइन डिवाइ नहीं है उनको भी पहता है लो इंट टिवाइस वाल एक यूजर बहुत है अघर आपको बता हूसिदा सीतरी की गम हमें लो इंट ट्रव को मिले गा या नहीं तो मैं सीदा आपको बोल रपके आपको मिलेगा और आपको 2GB Ing Ha am ale fone है तो आपको आराम से ये गेम देखने मिल जाएगा without any issue क्योंकि गाइस company को भी कमाना है अगर आप low end device वालों को निकाल दो तो company का कितना ज़्यादा नुकसान हो सकते हैं मेरी हिसाब से 62-70% users low end device वाले और 30-25-30% लोगी high end device वाले जो high end पर खेलते हैं और low end device वाले बहुत ज साब से game launch करना है तो जो low end device वाले जरा भी मतलब टेंशन मत लेना हाँ आपने स्क्रींशॉस देखा होगा कि इतना मतलब कम से कम 6GB 8GB वाला रैम वाला फोन चाहिए तैर उसके ओपर भरोसा मत रखना वह सिव प्लेटेस्ट के लिए उन्होंने अप्लोड किया था कि हमने ए इतने इतने स्पेक्स के साथ खेलो और फिर से में 11 को एक e-sports का एक एक conference होने वाला है तो उसमें हमें पता चली जाएगा गेम के बारे में और गेम का एक हमें ट्रेलर भी देखने मिल सकते हैं बेटा वर्जन कब रिलीज होगा हमें ये भी देखने मिल सकते हैं प्लस गेम गेम के requirements डिवाइस requirements भी हमें पता चल सकते में 11 ज्यादा टाइम नहीं है बहुत ही जल्द होने वाल है और एप्रिल में हमें ऐसा लग रहा है कि एक sources की तरह से मुझे पता चला है कि एप्रिल में हमें trailer या फिर बेटा वर्जन देखने मिल जाएगा क्योंकि उन्होंने February 3 3 तारिक उन्होंने अप्लोड किया था अपने ट्वीट किया था कि हम एक 3 to next 3 to 4 months में गेम के बारे में कुछ ना कुछ एक बेटा वर्जन अप्लोड कर देंगे तो गैस अगर 3 to 4 months में बेटा आ रहा है तो मतलब गेम का एक trailer एक teaser आई जाएगा आपको एक अभी idea तो आई गया होगा कि game कुन से device specs पे चलेगा पर अगर आपको अभी भी डाउट रहेगा जितने भी लोग अगर आपको डाउट रहेगा कि मेरे phone में चलेगा है नी तो आप फट से comment कर सकते है video post करो नीचे comment कर दो आपका device का नाम comment कर दो and मैं आपको बता device requirement android और iOS के लिए iOS के लिए तो मैंने बोल दिया iPhone 6 6 या उसके उपर रहेगा तो आराम से game चलेगा कोई issue नहीं है बहुत से बंद्र डीम कर रहे थे comment section में पूछ रहे थे कि स्पाइडी भाई एक एक वीडियो बना दो device requirement के उपर यार मेरे phone में गेम चलेगा है नी तो इसलिए मैंने specially उन लोग के लिए वीडियो बनाया है तो अगर आपके कुछ दोस रहेगे उनको भी डाउट होगा तो आप ये वीडियो उनके साथ शेर कर सकते हो ताकि यार और सबस्करिब्स करने कि यहांद कर लेंगे रहते हैं और सब्सक्रीब करना टोटली फ्री तो सब्सकाइब तो बनता ही और आप मेंसे किसी को राइडम शाट आउट दे दूगा कियार मैं आपने सब्सकाइबस के बिना कुछ भी नहीं हूँ आप मेरे वीडियो देखते हो सब्सक्राइब करते हो सपोर्ट करते हो इसलिए में रोज वीडियो अप्लोड कर पा रहा हूँ तो यार आज के वीडियो के लबस इतना ही ता मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर आदियोस आमी गोस सिया